ICC one day world cup में मंगलवार को dharamshala इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड के मध्य मैच खेला जाना है। मैच से पहले सोमवार को इंटरनेशनल क्रिकेटिंग के तहत मैच रेफरी स्टेडियम का विजिट करने पहुंचे। एचपीसीए प्रशासन की माने तो सोमवार को मैच अधिकारी जेफरी क्रो और शरफुद्दौला इब्ने शाहिद ने स्टेडियम का दौरा किया। आउटफील्ड को लेकर चल रही चर्चाओं के बीच मौसम के बिगड़े मिजाज ने भी एचपीसीए की चिंताएं बढ़ा दी। हालांकि एचपीसीए की ओर से दावा किया जा रहा है कि बरसात से निपटने के लिए व्यापक व्यवस्थाएं उपलब्ध हैं। यही नहीं, बरसात होने की स्थिति में बरसात थमने के बाद स्टेडियम मैच के लिए 15 से 20 मिनट में तैयार हो जाए, इसके लिए स्टेडियम में सबवेयर सिस्टम इंस्टॉल किया गया है।
पीसीए पूरी तरह से तैयार है कल के मुकाबले के लिए और बारिश की प्रेडिक्शन है, लेकिन वो स्कैटर्ड क्लाउड्स दिखा रहा है अभी जो प्रेडिक्शन है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि हम एक फुल गेम ऑफ क्रिकेट यहाँ पर देखेंगे और जितना हमारे पास एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिसमें covers, pitch covers, super soakers और ये जो हमने रिसेंटली एक इंस्टॉल करा है सब एयर इवैक्यूएशन सिस्टम, ये तीनों का जो कॉम्बिनेशन है उससे हम 15 मिनट के अंदर ये फील्ड बारिश होने के बावजूद भी तैयार कर सकते हैं। तो मुझे नहीं लगता है जे कंडीशंस प्रॉपर हुए क्रिकेट के लिए तो एक एडिक्वेट और अच्छा गेम ऑफ क्रिकेट यहाँ पर देखने को मिले।